पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि बाबर ने मेवात के शासक हसन खां मेवाती को अपनी ओर मिलाने के हर संभव प्रयास किए, किंतु हसन खां मेवाती अपने पुत्र पर किए गए अत्याचार का बदला लेने के लिए महाराणा सांगा के पक्ष में हो गया। जब बाबर ने सुना कि महाराणा सांगा एक विशाल सेना लेकर बाबर की ओर बढ़ रहा है तो बाबर ने भी अपनी सेना को तैयार होने के आदेश दिए। बाबर ने किस्मती नामक एक बेग को थोड़ी सी सेना देकर बयाना की तरफ़ भेजा। किस्मती कुछ लोगों के सिर काट कर ले आया और सत्तर अस्सी आदमियों को बंदी बना लाया। किस्मती ने ये कटे हुए सिर बाबर को भेंट किए। 10 फरवरी 1527 को बाबर ने उस्ताद अली कुली द्वारा बनाई गई सबसे बड़ी तोप से पत्थरों के गोले चलवाकर उसका परीक्षण किया। इस तोप ने 1600 कदम तक पत्थर के गोलों को फेंका। यदि एक कदम को डेढ़ फुट का माना जाए तो इस तोप से निकला हुआ गोला लगभग ढाई किलोमीटर दूर जा सकता था। यह बाबर के लिए एक अद्भुत, उत्साहवर्धक बात थी। तोप की इस सफलता के लिए बाबर ने उस्ताद अली को तलवार की एक पेटी, खिलत और टीपू चाक घोड़ा इनाम में प्रदान किया। 11 फरवरी को बाबर ने आगरा से प्रस्थान करके एक खुले मैदान में शिविर लगाया और सेना की भर्ती की जाने लगी। बाबर के समस्त गवर्नर और सेनापति अपनी अपनी सेनाएँ लेकर उस मैदान में एकत्रित होने लगे। बाबर ने उन सेनाओं को एक क्रम में जमाना आरंभ किया। बाबर ने अपनी सेना के एक अग्रिम दल को बयाना की तरफ़ रवाना किया और स्वयं मुख्य सेना के साथ रहा। जब यह सेना बयाना पहुँची तो सांगा के सैनिकों द्वारा घेर ली गई। महाराणा सांगा अब तक 18 युद्ध लड़ चुका था, जिनमें उसके शरीर पर 80 घाव लगे थे। युद्धों में ही उसने अपनी एक आँख, एक भुजा तथा एक पैर खो दिए थे। महाराणा सांगा अत्यंत महत्वाकांक्षी शासक था और लोधी साम्राज्य के ध्वंसावशेषों पर अपने राज्य का विस्तार करना चाहता था। कुछ लेखकों ने लिखा है कि महाराणा सांगा पानीपत के युद्ध में भाग लेना चाहता था, किंतु यह स्पष्ट नहीं किया है कि यदि सांगा इस युद्ध में भाग लेता तो वह किसका पक्ष ग्रहण करता। किंतु सांगा उस समय गुजरात के शासक मुजफ्फर शाह के संभावित आक्रमण के कारण पानीपत नहीं जा सका।
अब मुजफ्फर शाह की मृत्यु हो चुकी थी और राणा का ध्यान दिल्ली तथा आगरा पर केंद्रित था, जहाँ बाबर ने अधिकार कर लिया था। महाराणा सांगा का अनुमान था कि बाबर अपने पूर्वज तैमूर की भांति दिल्ली को लूटपाट कर kabul लौट जाएगा, परंतु बाबर ने भारत में रहने का निश्चय कर लिया था। ऐसी स्थिति में महाराणा सांगा तथा बाबर में संघर्ष होना अनिवार्य था, क्योंकि बाबर के निश्चय ने राणा सांगा की योजना पर पानी फेर दिया था। जब बाबर की सेना का अग्रिम दल बयाना पहुँचा तो सांगा के सैनिकों ने बाबर की सेना के अग्रिम दल पर आक्रमण करके उसे परास्त कर दिया। उस दल का नायक संगुल खां जंजूहा वहीं मारा गया। सांगा के सैनिकों ने कित्ता बेग का कंधा फाड़कर बांह काट डाली। इस कारण किस्मती तथा मंसूर बरलास सहित अनेक सेनापति भयभीत होकर भाग खड़े हुए। उन्होंने बाबर को सांगा की सेना की प्रचंडता के ऐसे किस्से सुनाए कि बाबर चिंता में पड़ गया। बाबर का सेनापति मेहदी ख्वाजा इस समय बयाना के किले में था, किंतु वह भी बाबर की सेना के अग्रिम दल की कोई सहायता नहीं कर सका। इसलिए बाबर ने तेज़ी के साथ बयाना की ओर बढ़ने की बजाय अपनी गति धीमी कर दी। उसने बेलदारों को भेजकर मंधाकुर के पास कुछ कुएँ खुदवाए और अपनी सेना को वहीं पड़ाव करने के आदेश दिए। 16 फरवरी 1527 को बाबर मंधाकुर से चलकर सीकरी पहुँच गया, क्योंकि सीकरी में बाबर की सेना के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध था। तब तक राणा की सेना बयाना से 10-12 मील दूर बसावर के निकट पहुँच गई। कुछ दिन बाद अब्दुल अज़ीज़ को महाराणा सांगा की वास्तविक स्थिति जानने के लिए भेजा गया। अब्दुल अज़ीज़ के पास हज़ार डेढ़ हज़ार सैनिक थे, किंतु सांगा की सेना ने इन लोगों को देख लिया तथा इनमें कसकर मार लगाई। सांगा की सेना ने बाबर के बहुत से सैनिकों को बंदी बना लिया। इस प्रकार अब्दुल अज़ीज़ महाराणा सांगा की वास्तविक स्थिति का पता नहीं लगा सका। इस पर खलीफा के अमीर मुहिब अली को खलीफा के सेवकों सहित सांगा की तरफ़ भेजा गया। मोहम्मद अली जंग जंग को भी उसके साथ भेजा गया। राणा की सेना ने इस बार भी बाबर के बहुत से सैनिकों को पकड़कर मार डाला। मुहिब अली भी जंग में गिरने वाला था कि बालतू नामक एक योद्धा ने पीछे से पहुंचकर मुहिब अली को बचा लिया।
एक दिन बाबर को समाचार मिला कि शत्रु तेज़ी से निकट आ रहा है। इस पर बाबर की सेना ने अस्त्र शस्त्र धारण कर लिए तथा घोड़ों को कवच पहना दिए। बाबर ने लिखा है कि हम एक कोस तक बढ़ते चले गए। हमारे सामने एक बड़ी झील थी, इसलिए हम वहीं उतर पड़े। हमने अपने सामने का भाग गाड़ियों से सुरक्षित कर लिया और गाड़ियों को जंजीरों से जकड़ दिया। दो गाड़ियों के बीच में 7-8 गज की दूरी रखी गई। बाबर ने इन गाड़ियों के बारे में स्पष्ट नहीं बताया है कि ये गाड़ियां कौन सी थी, किंतु संभवतः बाबर का आशय तोप गाड़ियों से था, क्योंकि वह लिखता है कि मुस्तफा रूमी ने रूमी ढंग से गाड़ियां तैयार करवाई थीं। वे बड़ी मजबूत थीं। चूंकि उस्ताद कुली को मुस्तफ़ा से ईर्ष्या थी, इसलिए मुस्तफ़ा को सेना के दाहिनी ओर Humayun के सामने नियुक्त किया गया एवं उस्ताद अली कुली को बाईं ओर नियुक्त किया गया। जिन स्थानों पर गाड़ियां नहीं पहुंच पाई थीं, वहां खुरासानी एवं हिंदुस्तानी बेलदारों द्वारा खाई खुदवा दी गईं। बाबर ने लिखा है कि मेरी सेना इतनी सुरक्षा के बावजूद हतोत्साहित थी, इसलिए मैंने जिन स्थानों पर गाड़ियां नहीं पहुंच सकती थीं, उन स्थानों पर 7-8 गज की दूरी पर लकड़ी की तिपाइयां रखवा दी और उन्हें कच्चे चमड़े की रस्सियों द्वारा खिंचवाकर बंधवा दिया। इन कार्यों में 20-25 दिन लग गए। इसी बीच कासिम हुसैन सुल्तान, अहमद यूसुफ तथा बाबर के बहुत से दोस्त kabul से बाबर के पास आ गए। बाबर ने उनकी संख्या 500 बताई है। मोहम्मद शरीफ तथा बाबा दोस्त बहुत से ऊंटों पर गजनी से शराब रखवा कर ले आए। बाबर ने लिखा है कि मोहम्मद शरीफ ज्योतिषी था। उसने भविष्यवाणी की कि इन दिनों मंगल ग्रह पश्चिम दिशा में है, इस कारण जो कोई इस ओर से युद्ध करने जाएगा वह पराजित हो जाएगा। इस भविष्यवाणी को सुनकर मेरी सेना में अत्यधिक घबराहट फैल गई। मैंने मोहम्मद शरीफ की बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया। अब बाबर ने हसन खां मेवाती को सांगा से अलग करने की योजना बनाई। बाबर ने एक सेना मेवात के लिए रवाना की ताकि वह मेवात में लूटमार करके अशांति फैला दे और हसन खां मेवाती को युद्ध का मैदान छोड़कर मेवात जाना पड़े। अगली कड़ी में देखिए, महाराणा सांगा से भयभीत बाबर ने शराब से तौबा कर ली। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।